हेलो स्टूडेंट, मैं doctor Ayush Pareek, team zoology CLC Sikar के यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत welcome है। तो हमेशा CLC आपके लिए कुछ ना कुछ नया लेकर के आती ही रहती है। इसी कड़ी के अंदर जो हमारी पूरी सीरीज चल रही है GURUNEETi, उसमें आपका welcome है। इसमें इसका नाम ही आप देखिए कि एक जो गुरु है, यानी गुरु मीन्स जो टीचर है, प्रोफेशनल टीचर है, वो किस तरह से क्वेश्चंस को सॉल्व करता है, यानी कि उसका, उसका प्रोसेस क्या होता है सॉल्यूशन का, वो ही चीज हम यहाँ पर समझ रहे हैं। ये सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, आप सभी ने इन क्वेश्चंस को सॉल्व किया होगा। यहाँ पर क्या थ्योरी होती है, क्या चीजें हैं, वो जानना हमारा मकसद नहीं है। सही आंसर तक कैसे पहुंचे, किस प्रकार के क्वेश्चन में हमें हमारी इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करना है, किस प्रकार के क्वेश्चन में हमें हमारा कॉन्सेप्ट लगाना है, ये सारी चीजें सिखाने के, अ, का जो हमारा मेन मोटिव है वो इसी GURUNEETi से रिलेटेड है। तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। ये हमारी यूनिट नंबर, अ, बेसिकली सिक्स्थ है और इसके अंदर हम लोग दो टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। एक है आपका केमिकल कोऑर्डिनेशन वाला और एक है नर्वस सिस्टम। तो यहां पर थोड़ा सा हम लोगों ने केमिकल कोऑर्डिनेशन के जो क्वेश्चंस हैं उन्हें टॉपिक सब टॉपिक वाइज किया है। तो सबसे पहले जो क्वेश्चंस पिट्यूटरी ग्लैंड के ऊपर सीधे तौर पर पूछे गए हैं उनकी हम लोग बात करने वाले हैं। देखिए, वयस्कों में वृद्धि हार्मोन का अतिस्रावण उनकी लंबाई को नहीं बढ़ने देता। हाइपर सिक्रेशन ऑफ जीएच यानी कि growth hormone in adults does not cause, cause further increase in height. यानी कि सिंपल सी बात है कि ग्रोथ हार्मोन जो है, ठीक है, अब ग्रोथ हार्मोन की बात की है तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि ग्रोथ हार्मोन का काम होता है ग्रोथ करवाना। ये खुद सीधे तौर पर ग्रोथ नहीं करता, ये बाकी के जो भी हमारे बॉडी के डिफरेंट टाइप के जो, अ, सॉफ्ट ऑर्गन्स हैं, बोन्स हैं, मसल्स हैं, उन सभी को प्रमोट करता है ग्रोथ फैक्टर्स बनाने के लिए भी। तो सब मिलजुल करके क्या करते हैं, ग्रोथ करते हैं। उसी कड़ी में ये ग्रोथ हार्मोन काम करता है आपकी जो लॉन्ग बोन्स हैं उनके ऊपर। लॉन्ग बोन्स के अंदर एक पर्टिकुलर पार्ट होता है जिसे हम लोग कहते हैं मेटाफाइसिस। ठीक है, लॉन्ग बोन की स्ट्रक्चर इस तरह से होती है, हम कनेक्टिव टिश्यू में इसे पढ़ते हैं। इस तरह से अगर मैं बात करूं तो यहां पर ये जो पार्ट है जो कि इसका एंड है, इसे हम कहते हैं एपिफाइसिस। ठीक है, और ये जो शाफ्ट वाला पार्ट है इसे हम कहते हैं डायफाइसिस। इन दोनों के जंक्शन पे ये जो पार्ट है इसे हम कहते हैं मेटाफाइसिस। पर ये मेटाफाइसिस वाला पार्ट आपको सारी लॉन्ग बोन्स में देखने को नहीं मिलेगा, ये केवल उन्हीं लॉन्ग बोन्स में देखने को मिलेगा जिनमें ग्रोथ हो रही होगी। और इस मेटाफाइसिस वाले पार्ट के अंदर ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स जो हैं वो अरेंज होती हैं और एक प्लेट का फॉर्मेशन करती हैं जिन्हें हम कहते हैं एपीफाइजल प्लेट।
एपिफाइजल प्लेट, ठीक है, क्या कहते हैं हम लोग इसे? एपिफाइजल प्लेट। अब ये ग्रोथ हार्मोन कैसे ग्रोथ करवाता है? ये ग्रोथ हार्मोन एपिफाइजल प्लेट को स्टिमुलेट करता है और स्टिमुलेशन की वजह से जब ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स हैं तो वो बोन का फॉर्मेशन करती है और लॉन्ग बोन्स की हाइट बढ़, लेंथ बढ़ती है। और जो लेंथ बढ़ती है, जब उनकी लॉन्गिट्यूडनल लेंथ बढ़ती है तो पर्सन की हाइट भी इंक्रीज होती है। तो यहाँ पर यह पूछा है कि ग्रोथ हार्मोन का असर जो है वो एडल्ट्स में क्यों नहीं होता? एक पर्टिकुलर एज के बाद अगर आप ग्रोथ हार्मोन की इंजेक्शन भी लेंगे तो भी आपकी हाइट नहीं बढ़ेगी। क्यों नहीं बढ़ती, यही आपसे जानना चाह रहा है। तो सीधा सा कॉन्सेप्ट है, जैसे जैसे मैच्योर होती जाती है बोन, ये एपिफाइजल प्लेट क्लोज हो जाती है और एपिफाइजल प्लेट क्लोज होने के बाद ये मेटाफाइसिस वाला पार्ट जो है बोन का ये खत्म हो जाता है। केवल दो पार्ट बचते हैं, एक आपका एपिफाइसिस और एक डायफाइसिस। मैच्योर बोन में केवल दो पार्ट्स ही आपको देखने को मिलते हैं। तो इसी वजह से ग्रोथ हार्मोन अपना काम नहीं कर पाता, क्योंकि जिस पर ग्रोथ हार्मोन काम करता है वो चीज ही अब नहीं रहती। तो ये अगर हम लोग देखेंगे तो फर्स्ट ऑप्शन में आप देखिए आंसर सही दे रखा है कि किशोरावस्था के पश्चात एपिफाइजल प्लेटें बंद हो जाती हैं, epiphyseal plates close after adolescence. ठीक है, बाकी के ऑप्शंस में कोई सेंस नहीं बनता, तो फर्स्ट ऑप्शन में ही हमें हमारा सही आंसर मिल जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये भी पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलेटेड है। जीएनआरएच एक हाइपोथैलेमिक हार्मोन है, needed in reproduction acts on, जनन के लिए आवश्यक हाइपोथैलेमिक हार्मोन जीएनआरएच जो है uh, किस पर कार्य करता है? तो एक हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी ग्लैंड का एक मिक्स क्वेश्चन है। हाइपोथैलेमस से एक हार्मोन बनता है जिसका नाम होता है जीएनआरएच। अगर आप जीएनआरएच की फुल फॉर्म पे जाएंगे तो इसकी फुल फॉर्म हो गई गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, यानी कि ऐसा हार्मोन जो किसको स्टिमुलेट करवाता हो, गोनेडोट्रोपिन्स के रिलीज को स्टिमुलेट करवाता हो। गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन काम करता है किस पर? एंटीरियर पिट्यूटरी पर। और क्या करवाता है एंटीरियर पिट्यूटरी पे काम करके? ये क्या करवाता है? ये प्रमोट करता है, ठीक है, क्या प्रमोट करता है? सीक्रेशन ऑफ, किसका सीक्रेशन? गोनेडोट्रोपिन्स, यानी कि जो गोनेडोट्रोपिन्स हैं उनके सीक्रेशन को प्रमोट करता है। और गोनेडोट्रोपिन्स में कौन आ जाते हैं आपके?
एफएसएच और एलएच। तो ये इसका एक काम करने का तरीका हो गया। तो जीएनआरएच एक हाइपोथैलेमिक हार्मोन है, रिप्रोडक्शन में जरूरत है। ये किस पर काम करता है? तो एंटीरियर पिट्यूटरी पे या अग्र पीयूष पर काम करता है और एलएच और एफएसएच के सीक्रेशन को स्टिमुलेट करता है। तो ये आपको देखिए फर्स्ट ऑप्शन में ही आंसर यहाँ पर नजर आ रहा है। पोस्टीरियर पिट्यूटरी पे काम नहीं करता, इसलिए दोनों ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाते हैं, सेकंड और थर्ड। और यहाँ पर ऑक्सीटोसिन बोल दिया इसलिए ये गलत हो जाता है। तो इसलिए सही आंसर इसमें भी आपका कौन सा हो गया? First option is the correct answer. अब देखिए यहाँ पर, अ, जो तीसरा क्वेश्चन है वो बेसिकली, अ, एंटीरियर पिट्यूटरी के अंदर हमने इसको रखा है, पर ये ज्यादातर क्वेश्चन जो है आपका ये, अ, रिलेटेड है आपके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन से रिलेटेड। तो ये पिट्यूटरी की हेडिंग में आ रहा है लेबलिंग के अंदर, पर इसको हम मिक्स मान सकते हैं, वहां से ज्यादा इसका रिलेशन बनता है। तो, अ, असर्शन रीजन है, आपको असर्शन दे रखा है और रीजन दे रखा है। असर्शन है कि एफएसएच जो झिल्ली योजित ग्राहियों से पारस्परिक क्रिया करता है, लक्ष्य कोशिका में प्रवेश नहीं करता। FSH which interacts the membrane bound receptors does not enter in the target cell। कि एफएसएच जो मेम्ब्रेन बाउंड रिसेप्टर पे काम करता है वो सेल के अंदर नहीं घुसता। सोचो, रीजन में ध्यान मत दो, क्यों नहीं घुसता साहब, ऐसा क्यों नहीं होता? क्योंकि दो तीन कारण होते हैं। एक तो, अ, बेसिकली जो एफएसएच हार्मोन है वो उस मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाता, क्योंकि वो खुद उस तरह से बना हुआ नहीं है, लिपिड्स वगैरह का, अ, प्रोटीन से रिलेटेड है, ग्लाइकोप्रोटीन से रिलेटेड हो गया, तो वो उसको क्रॉस नहीं कर पाता। दूसरा, उसका जो रिसेप्टर होता है वो कहाँ होता है? बाहर ही होता है, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर ही होता है। ये दो कारण हो गए, इसी वजह से एफएसएच जो है वो, अ, बेसिकली सेल के अंदर प्रवेश नहीं करता। तो ये रीजन इसका होना चाहिए। अगर ये रीजन है तो आंसर नंबर आपका असर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन वाला जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Reason, binding of FSH to its receptor generates second messenger cyclic AMP for biochemical and physiological response. बिल्कुल सही बात है। वो हॉर्मोन्स जिनके रिसेप्टर मेम्ब्रेन पर होते हैं, जब वो उनसे बाइंड होते हैं तो हार्मोन तो एक्ट करता है प्राइमरी मैसेंजर की तरह, और उनके कारण सेल के अंदर इंफॉर्मेशन को कन्वे करने के लिए क्या बनते हैं, सेकेंडरी मैसेंजर्स, जिन्हें जैसे कि साइक्लिक एएमपी हो गया, कैल्शियम हो गया, ठीक है, IP3 हो गया, ये सारी चीजें बनती है। तो रीजन भी सही है, पर मैंने जैसा कहा कि असर्शन का असली कारण यहां पर एक्सप्लेन नहीं हो रहा, मतलब असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है, पर करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। तो अगर हम लोग देखें तो यहां पर देखिए आप, both A and R correct, R is the correct, नहीं, both A and R are correct but R is not the correct explanation of A। तो हमें सही आंसर मिल जाता है आपके फोर्थ नंबर के ऑप्शन में, ठीक है। चलिए Which one of the following hormones uh, synthesized, uh, synthesized elsewhere is stored and released by the master gland? निम्नलिखित हार्मोनों में से कौन सा हार्मोन हालांकि कहीं अन्य स्थान पर संश्लेषित होता है लेकिन उसका भंडारण और निर्मोचन प्र, प्रमुख ग्रंथि से होता है। यानी कहने का मतलब मास्टर ग्लैंड की बात कर रहा है ये। तो अगर आप लोग देखोगे ऐसे कौन से हार्मोन है, मास्टर ग्लैंड की मैं बात करूं, यानी कि बात हो रही है किसकी, पिट्यूटरी ग्लैंड की। पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर अगर बात की जाए तो पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर एक पार्ट है पोस्टीरियर पिट्यूटरी और ये है एंटीरियर पिट्यूटरी। यहीं पर मिडिल पिट्यूटरी है जो एंटीरियर पिट्यूटरी का ही काम करता है। ये हो गया आपका एंटीरियर पिट्यूटरी और ये हो गया पोस्टीरियर पिट्यूटरी। और इसके ऊपर अगर आप लोग देखोगे तो ये इस तरह से क्या हो गया, हाइपोथैलेमस। अब देखिए होता क्या है कि जो एंटीरियर पिट्यूटरी है उसका और हाइपोथैलेमस का सीधे तौर पर कोई भी कनेक्शन नहीं होता, ठीक है। एंटीरियर पिट्यूटरी ऐसे मान लो कि ये जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी है इससे जो ये स्टार्क लाइक स्ट्रक्चर अराइज हो रही है, इसको हम स्टार्क कहा है एनसीईआरटी ने, जिसको टेक्निकली भाषा में हम इन्फुंडिबुलम कहते हैं। तो ये एंटीरियर पिट्यूटरी इस इन्फुंडिबुलम पे चिपका हुआ है, सीधे तौर पर इसका कोई कनेक्शन नहीं है। तो इसी वजह से आप एंटीरियर पिट्यूटरी और हाइपोथैलेमस के बीच में पोर्टल सिस्टम देखते हैं, पर हाइपोथैलेमस और पोस्टीरियर पिट्यूटरी के बीच में सीधा कनेक्शन है। अगर देखा जाए तो पोस्टीरियर पिट्यूटरी एक तरह से आउटग्रोथ ही हो गया किसका, हाइपोथैलेमस का। तो यहां पर जो न्यूरॉन्स हैं, हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन्स हैं, उनका साइटॉन का पार्ट तो ऊपर हाइपोथैलेमस में लोकेटेड रहता है और उनके एक्सॉन इस इन्फुंडिबुलम से होते हुए कहां पर आ जाते हैं, पोस्टीरियर पिट्यूटरी के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। ये देखो यहां पर आ जाते हैं और यहां पर जो इनके टर्मिनल एंड्स हैं एक्सॉन के, वो फूल जाते हैं। तो अब हार्मोन बनता है हाइपोथैलेमस में, उसका एक्सोनल ट्रांसपोर्ट होता है और वो पोस्टीरियर पिट्यूटरी के अंदर जो एक्सॉन के टर्मिनल्स हैं जो कि जो कि स्वलन हो जाते हैं, उनमें जाकर के वो स्टोर होता है और फिर वहां से ब्लड में धीरे धीरे रिलीज हो जाता है। तो पोस्टीरियर पिट्यूटरी के जो हार्मोन्स हैं उनका फॉर्मेशन हुआ हाइपोथैलेमस में, रिलीज वो पोस्टीरियर पिट्यूटरी से हुए। तो ऐसे हार्मोन्स जो हैं आपके दो है, एक हो गया एडीएच एंटी डायूरेटिक हार्मोन और दूसरा हो गया आपका ऑक्सीटोसिन। तो अब देखिए पहला इसने कह दिया प्रोलैक्टिन, नहीं, प्रोलैक्टिन जो है वो एंटीरियर पिट्यूटरी से निकलने वाला हार्मोन है, तो गलत हो जाता है। एमएसएच, एमएसएच इंसानों में एंटीरियर पिट्यूटरी से निकलने वाला है और बाकी में बात करें तो मिडिल लोब से निकलने वाला है, तो ये भी गलत हो जाता है। एडीएच ये आ गया आपका थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर है कि जो बना कहीं और और रिलीज कहीं और से हुआ। एलएच ये गोनेडोट्रोपिन है, ये भी एंटीरियर पिट्यूटरी से निकलता है, तो करेक्ट आंसर हमें कहां मिल गया, थर्ड ऑप्शन में। चलिए आगे चलते हैं।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड को ट्रू एंडोक्राइन ग्लैंड कंसिडर नहीं किया जाता। अ, क्यों नहीं किया जाता? क्योंकि ये किसी भी हार्मोन का प्रोडक्शन खुद नहीं करता, ये केवल हार्मोन को स्टोर करता है जो कि हाइपोथैलेमस से आने वाले हैं और उन्हें रिलीज करता है। तो ऐसा ऑप्शन अगर आप लोग देखोगे तो फर्स्ट में ही आपको मिल जाता है कि it only store and release hormone. तो फिफ्थ में आंसर आपका फर्स्ट चला गया। It under the regulation of hypothalamus, तो हाइपोथैलेमस के अंदर रेगुलेशन में तो आपका एंटीरियर पिट्यूटरी भी है। क्यों है? क्योंकि एंटीरियर पिट्यूटरी भी इनडायरेक्ट रेगुलेशन में है, क्योंकि एंटीरियर पिट्यूटरी से भी निकलने वाले हार्मोन्स कहीं ना कहीं हाइपोथैलेमिक जो हार्मोन्स है रिलीजिंग या इनहिबिटरी उन पर निर्भर करते हैं। ठीक है, थर्ड और फोर्थ ऑप्शन का तो कोई सेंस ही नहीं होता, इसलिए यहाँ पर आपका सही आंसर जो है वो हो जाता है आपका फर्स्ट ऑप्शन। आगे चलते हैं, ग्रेव डिजीज। अब क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं थायराइड ग्लैंड के। ग्रेव डिजीज क्या है? देखिए ग्रेव डिजीज जिसे एक्सोप्थेल्मिक गॉइटर भी कहते हैं, जिसमें आंखें बाहर आ जाती हैं। तो ग्रेव डिजीज का कॉज क्या है? तो ग्रेव डिजीज का कॉज है थायराइड हार्मोन का एक्सेसिव सीक्रेशन, यानी कि ग्रेव्स डिजीज जो है वो किसकी वजह से होती है? Hyper secretion of thyroid hormone. तो यहां पर आपको ये आंसर कहां मिल गया? हाइपर सीक्रेशन वाला आपको ये मिल जाता है फर्स्ट ऑप्शन में। Graves disease is caused due to hyper secretion of thyroid. First option is the correct answer. Answer हो गया आपका फर्स्ट ऑप्शन, यानी कि hyper secretion of thyroid gland. ठीक है, बाकी के टू, थर्ड और फोर्थ का यहां पर कोई सेंस नहीं बनता। चलिए सेवेंथ नंबर का क्वेश्चन, हाँ सेवेंथ नंबर का क्वेश्चन फिर से असर्शन रीजन है, NEET 2022 में आया हुआ क्वेश्चन है जो री NEET हुआ था उसके अंदर। असर्शन क्या कहता है? During pregnancy the level of thyroxine is increased in the maternal blood, यानी कि गर्भ सर्गभता के समय मां के रक्त में थायरोक्सिन का स्तर बढ़ जाता है। क्यों बढ़ जाता है सोचो, क्योंकि मेटाबॉलिक एक्टिविटीज जो है मदर की वो इंक्रीज हो जाती है प्रेगनेंसी को सपोर्ट करने के लिए, मेटाबॉलिज्म बूम हो जाता है। और मेटाबॉलिज्म को बूम करने के लिए कौन सा हार्मोन चाहिए? थायरोक्सिन। तो क्यों बढ़ेगा? क्योंकि मेटाबॉलिज्म स्ट्रांग हो गया, मेटाबॉलिज्म ज्यादा हो गया है। ठीक है, अब रीजन पढ़ते हैं। Pregnancy is characterized by metabolic changes in the mother. उपापचयी परिवर्तन द्वारा माता में सर्गभता के लक्षण अभिलक्षित होते हैं। तो जो हमने असर्शन का रीजन सोचा था वही रीजन यहां पर दे रखा है, इसी वजह से यहां पर आंसर होना चाहिए कि रीजन जो है वो करेक्ट तौर पर क्या कर रहा है, व्याख्या कर रहा है। अब यहां पे आप पढ़ोगे तो थर्ड में आपको मिल गया कि असर्शन रीजन दोनों करेक्ट है और आर इसका क्या है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। इसीलिए इसमें आंसर जो गया आपका वो कौन सा हो गया, third option is the correct answer. चलिए अब क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं पीनियल ग्लैंड के। यहाँ पर क्वेश्चन है कि जो अमीनो एसिड है ट्रिप्टोफैन, वो प्रीकर्सर है किसके सिंथेसिस में? तो देखिए जो ट्रिप्टोफैन अमीनो एसिड है, ट्रिप्टोफैन अमीनो एसिड से जो है आपका वो बनता है फाइव हाइड्रोक्सीट्रिप्टामिन, जो कि एक तरह से मैं बात करूं तो सेरोटोनिन, और सेरोटोनिन के बाद में सेरोटोनिन जो है एक न्यूरोट्रांसमीटर की तरह भी एक्ट करता है, और सेरोटोनिन से ही फॉर्मेशन जो है वो किसका होना है, एक तरह से मेलेटोनिन का, ठीक है। तो ट्रिप्टोफैन अमीनो एसिड प्रीकर्सर है सेरोटोनिन का और मेलेटोनिन का। तो यहाँ पर ये एक इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है, अगर ये जानकारी आपके पास नहीं है तो आप इसको एनसीईआरटी में नोट कर लो। एक और अमीनो एसिड आएगा ट्रायोसिन अमीनो एसिड, तो वो tyrosine amino acid derivative hormone के तौर पर आपके एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन चले जाएंगे। तो ये दो आपको मेनली ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो एक हो गया ट्रिप्टोफैन जो कि मेलेटोनिन और सेरोटोनिन को फॉर्मेशन में मदद करता है, एक ट्रायोसिन अमीनो एसिड जो एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन यानी एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन उनके, उनसे रिलेटेड है। और अगर मैं बात करूं यहां पर बेसिकली थायराइड हार्मोन की, तो आयोडीन जो है वो किससे रिलेटेड है, थायराइड हार्मोन से रिलेटेड है। तो ये दो तीन एडिशनल बातें ध्यान रखना। तो इसमें सीधा आंसर आपको सेलेक्ट करना है मेलाटोनिन और सेरोटोनिन, जो कि फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है। इसमें कोई कंसेप्ट नहीं है, ये एक इंफॉर्मेटिव बेस्ड क्वेश्चन है। तो जो जानकारी अगर आपको क्लियर होगी तो आप इसके आंसर तक जा पाएंगे, इसलिए इसमें आंसर जो चला गया वो हो गया आपका फोर्थ ऑप्शन। आगे चलते हैं। अब क्वेश्चन है पैराथायरॉयड ग्लैंड का, निम्नलिखित में से किस हार्मोन की अस्थि सुशीलता में मुख्य भूमिका है? Which of the following hormones can play a significant role in osteoporosis? Osteoporosis क्या है? एक तरह की वीकनिंग ऑफ बोन्स की डिजीज है, जिसमें बोन्स का कैल्शियम लॉस हो जाता है और बोन्स बहुत ज्यादा फ्रेजाइल हो जाती है, पोर्स बन जाते हैं और बहुत ज्यादा ब्रिटल हो जाती है, और थोड़ा सा भी स्टिमुलेशन अगर मिले तो उनमें फ्रैक्चर के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं। इसी बीमारी को हम क्या कहते हैं, ऑस्टियोपोरोसिस। अब ऑस्टियोपोरोसिस से रिलेटेड अगर मैं बात करूं तो जो महिलाएं हैं उनमें पोस्ट मेनोपॉजल ऑस्टियोपोरोसिस हमें देखने को मिलता है, क्योंकि ईस्ट्रोजन हार्मोन जो है उसकी कमी हो जाती है। तो एक हार्मोन तो रिलेटेड हो गया ईस्ट्रोजन, जो कहीं ना कहीं कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में रिलेटेड है। दूसरा हार्मोन है पैराथायरॉयड हार्मोन, क्योंकि अगर पैराथायरॉयड हार्मोन का एक्सेसिव सिक्रेशन होगा तो पैराथायरॉयड हार्मोन क्या करेगा, बोन में से कैल्शियम को ब्लड में मूव करवाएगा, बोन के अंदर ऑस्टियोक्लास्ट सेल्स को प्रमोट करेगा, तो इसकी वजह से भी बोन वीक हो जाएगी। तो अगर ऑस्टियोपोरोसिस से रिलेटेड हार्मोन पूछे जाएं तो दो हार्मोन्स के नाम आपके दिमाग में क्लिक होने चाहिए। पहला हो गया ईस्ट्रोजन, जो कि खास तौर पे फीमेल से रिलेटेड है, और दूसरा हो गया excessive secretion of parathyroid hormone. तो यहां पर आंसर में देखोगे तो फर्स्ट ऑप्शन में ही आपको जानकारी मिल गई, ईस्ट्रोजन एंड पैराथायरॉयड हार्मोन। क्या हो गया, oestrogen and parathyroid hormone is the correct answer. तो इसमें हमारा सही आंसर क्या हो गया, First option is the correct answer. ठीक है, चलें आगे। Which of one of the following are not the effect of parathyroid hormone? निम्न में से कौन से पैराथायरॉयड हार्मोन के प्रभाव नहीं है? Stimulate the process of bone resorption, बिल्कुल सही बात है, जो, अ, अस्थि पुनर्शोषण की क्रिया है उसे उद्दीपित करता है, बोन रिसॉर्प्शन की प्रोसेस को, एनसीईआरटी की लाइन भी है। Decrease calcium level in blood, ये गलत बात हो गई। Parathyroid hormone calcium level blood में बढ़ाता है, डिक्रीज नहीं करता, ये काम है कैल्सिटोनिन का, तो ये गलत हो गया, ये रिलेटेड नहीं है। Reabsorption of calcium by renal tubule, ये बात एकदम सही है कि ये क्या करता है, कैल्शियम का रीएब्जॉर्प्शन प्रमोट करता है किसमें, रीनल ट्यूब्यूल में। Decrease the absorption of calcium from digested food, नहीं, ये बात गलत हो गई, डिक्रीज नहीं करता बल्कि प्रमोट करता है, विटामिन डी को विटामिन डी थ्री में कन्वर्ट करता है, जिसकी वजह से कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन ड्यूडेनम में प्रमोट होता है, इंक्रीज होता है। ये क्या बोल रहा है, डिक्रीज करता है, तो ये बात भी हो गई गलत। Increase the metabolism of carbohydrate, तो कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म जो है वो पैराथायरॉयड हार्मोन का इफेक्ट नहीं है, तो ये बात भी हो गई गलत। अब आपको क्या छांटना है, मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर यहां पर सेलेक्ट करना है, जो कि किसके इफेक्ट नहीं हो, पैराथायरॉयड हार्मोन के इफेक्ट नहीं हो। तो कौन कौन से नहीं है, बी नहीं है, बी के बाद में डी नहीं है और ई नहीं है, तो आंसर हो गया B D E. B D E आपको दे रखा है फर्स्ट ऑप्शन में, तो यहां पर हम लोग आंसर क्या लगा देंगे, first option is the correct answer. चलिए चलिए एड्रिनल ग्लैंड के क्वेश्चंस जो हैं अब स्टार्ट हो चुके हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन आ रहा है नॉरएपिनेफ्रिन। तो आप क्या समझते हैं, देखिए नॉरएपिनेफ्रिन को दो नाम है, एक का नाम है एपिनेफ्रिन, जिसे हम लोग एक और नाम से जानते हैं एड्रेनलिन, ये एक नाम हो गया। दूसरा नाम आता है आपका नॉर एपिनेफ्रिन, या इसी को हम लोग कहते हैं नॉर एड्रेनलिन। आप ध्यान रखिएगा ये दोनों न्यूरोट्रांसमीटर की तरह भी एक्ट करते हैं और हार्मोन की तरह भी एक्ट करते हैं। अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाए कि ऐसे कौन से केमिकल्स हैं जो एक्ट करते हैं दोनों की तरह, न्यूरोट्रांसमीटर की तरह भी और हार्मोन की तरह, तो आंसर क्या जाएगा, एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन, या एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन। तो यहां पर ये जो क्वेश्चन पूछा है ये आप देखिए नॉर एपिनेफ्रिन जो है किसके द्वारा रिलीज होता है, तो ये अगर न्यूरोट्रांसमीटर की तरह एक्ट कर रहा है तो नॉर एपिनेफ्रिन रिलीज होता है सिंपैथेटिक न्यूरॉन्स जो है उनके द्वारा, उनके द्वारा रिलीज होता है। और अगर मैं बात करूं हार्मोन के तौर पे तो ये रिलीज होते हैं एड्रिनल मेडुला से। तो यहां नर्वस सिस्टम से रिलेटेड क्वेश्चन के तौर पर इसको पूछा गया है कि norepinephrine released by sympathetic fibres, तो ये आपका बिल्कुल सही हो गया, सिंपैथेटिक फाइबर्स के द्वारा रिलीज होते हैं। It is release by parasympathetic fibres, नहीं, ये गलत हो गया। कौन रिलीज, किसके द्वारा रिलीज हो रहा है? सिंपैथेटिक फाइबर्स के थ्रू। और ये क्या काम करता है? देखिए सिंपैथेटिक जो नर्वस सिस्टम है वो बॉडी को प्रिपेयर करता है इमरजेंसी कंडीशंस के लिए। तो इमरजेंसी कंडीशंस के लिए परफॉर्म करता है तो क्या करेगा? हार्ट रेट बढ़ा देगा, कार्डियक आउटपुट बढ़ा देगा। तो ये देखिए ये भी एकदम सही बात है, इंक्रीज दी हार्ट रेट। अब हार्ट रेट इंक्रीज हो रही है, अब फिर लास्ट में लिख रखा है डिक्रीज दी ब्लड प्रेशर, नहीं डिक्रीज नहीं करता, तो ये भी गलत हो गया। तो सही ऑप्शन नॉरएपिनेफ्रिन से रिलेटेड क्या हो गए? ए एंड सी, जो आपको कहां दे रखे हैं? सेकंड ऑप्शन में दे रखे हैं, इसीलिए यहां पर आंसर आ जाएगा सेकंड ऑप्शन। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following statement is correct in relation to the endocrine system? अंतःस्रावी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अंतःस्रावी जो तंत्र है उसके रिलेटेड की बात कर रहा है ये। तो देखिए adenohypophysis is under direct neural regulation of the hypothalamus. ये भी क्वेश्चन एक तरीके से देखा जाए तो पिट्यूटरी से रिलेटेड हो जाता है, तो ये गलती से यहाँ आ गया, खैर सॉल्व करते हैं। एडिनोहाइपोफाइसिस हाइपोथैलेमस के प्रत्यक्ष में रूप में तंत्रिकीय नियमन के अंतर्गत होता है। सबसे पहले तो एडिनोहाइपोफाइसिस क्या है? एडिनोहाइपोफाइसिस में जो मेन पार्ट यहां पर आते हैं वो आपका आता है एक एंटीरियर पिट्यूटरी, जिसे हम पार्स डिस्टेलिस भी कहते हैं, प्लस आपका जो मिडिल लोब है वो यहां पर मिलकर के किसका फॉर्मेशन कर रहा है? एडिनो हाइपोफाइसिस का। और अगर मैं बात करूं न्यूरोहाइपोफाइसिस की, तो न्यूरोहाइपोफाइसिस में आपका पोस्टीरियर पिट्यूटरी प्लस इन्फुंडिबुलम आ जाती है। ये मिलकर के किसका फॉर्मेशन करते हैं? न्यूरो हाइपोफाइसिस का। ठीक है, तो एडिनोहाइपोफाइसिस की बात कर रहा है जिसमें एंटीरियर पिट्यूटरी आ रहा है, वो डायरेक्ट न्यूरल रेगुलेशन में नहीं होता, इनडायरेक्ट न्यूरल रेगुलेशन में होता है, यानी हाइपोथैलेमस के इनडायरेक्ट कंट्रोल में होता है, क्योंकि हार्मोन्स जो बनते हैं हाइपोथैलेमस से वो पोर्टल सिस्टम के थ्रू पहुंचते हैं एंटीरियर पिट्यूटरी में और फिर उन्हें या तो स्टिमुलेट करते हैं या इनहिबिट करते हैं फॉर्मेशन के लिए। तो डायरेक्ट न्यूरल रेगुलेशन में नहीं है, न्यूरोहाइपोफाइसिस डायरेक्ट न्यूरल रेगुलेशन में है। तो ये स्टेटमेंट हो गया इनकरेक्ट। आपसे पूछा है correct. Organs in the body like GI tract, heart, kidney, liver do not produce any hormone. ये बात भी गलत हो गई, क्योंकि आप जानते हैं कि शरीर के कुछ अंग जैसे जठरांत पथ, हृदय, वृक्क और यकृत भी हार्मोन का उत्पादन करते हैं, तो गलत हो गया।
Non nutrient chemical produced by the body in trace amount that act as an intercellular messenger known as hormone. शरीर के द्वारा लेश मात्रा में उत्पन्न होने वाले गैर पोषक रसायन जो कि अंतरकोशिकीय संदेशवाहक के रूप में कार्य करते हैं, हार्मोन कहलाते हैं। तो ये एक हार्मोन की डेफिनेशन भी हो गई, तो ये बात यहाँ पर सही हो गई। आगे देखिए, releasing and inhibitory hormone are produced by the pituitary gland, नहीं, ये तो कौन बनाता है, हाइपोथैलेमस बनाता है। तो फर्स्ट सेकंड फोर्थ गलत है और थर्ड जो है आपका स्टेटमेंट सही है, और आपसे पूछा भी क्या है, करेक्ट पूछा है, इसलिए यहां पर आपका आंसर जो है वो हो जाएगा third option is the correct answer. चलिए ये फिर से एड्रिनल ग्लैंड से आ गया, एड्रिनल ग्लैंड से फाइट और flight reaction cause activation of, fight और फ्लाइट अभिक्रियाओं के कारण सक्रियण होता है, यानी कि जब आप किसी से लड़ते हैं, यानी कि जब आप एक तरह से एरोप्लेन में बैठते हैं, जब वो वापस लैंड करता है, ठीक है, इन सभी से किसका एक्टिवेशन होता है, यानी कि फाइट और फ्लाइट रिएक्शन जो है वो किसके एक्टिवेशन से रिलेटेड है। इसको हम थ्री एफ के नाम से भी जानते हैं। तो आप लोग जानते हैं कि जो थ्री एफ हार्मोन है वो है आपके एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन, क्योंकि इन कंडीशंस में इनका सिक्रेशन इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि ये सारी कंडीशंस जो है वो एक इमरजेंसी कैटेगरी के अंदर आती है और बॉडी इमरजेंसी कंडीशंस में खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए बॉडी जो है वो इन हार्मोन्स का रिलीज करती है। तो किसका एक्टिवेशन होगा, ये कह रहा है पैराथायरॉयड ग्रंथियों का, नहीं, पैराथायरॉयड का नहीं होगा। किडनी नहीं, किडनी से भी कोई रिलेशन नहीं है। एड्रिनल मेडुला जिसके कारण इंक्रीज हो गया सिक्रेशन एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन का। अधिवृक्क जिसके कारण एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन का स्रावण बढ़ जाता है। अधिवृक्क में भी कौन सा, मध्यांश भाग, ठीक है, वल्कुट भाग जो है वो तो कोर्टिकॉइड्स बनाता है, मध्यांश भाग यानी कि जो मेडुला पार्ट है वो क्या बना रहा है, क्या सिक्रेट कर रहा है, एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन। तो सही आंसर हमें कहां मिल गया, थर्ड ऑप्शन में हमें हमारा सही आंसर मिल जाता है। पेनक्रिया का भी फाइट और फ्लाइट रिएक्शन से कोई भी लेना देना नहीं है, ठीक है स्टूडेंट्स, आगे चलें। चलिए 14, a chemical signal that has both endocrine and neural role. वह रासायनिक संकेत कौन सा है जिसका अंतःस्रावी और तंत्रिकीय दोनों प्रकार में योगदान है, मतलब जो दोनों काम करे, किससे रिलेटेड, आपके बेसिकली एंडोक्राइन से भी रिलेटेड और न्यूरोट्रांसमीटर की तरह भी एक्ट करे। तो मैंने आपको बताया था ऐसे केमिकल कौन से हैं, एपिनेफ्रिन, नॉरएपिनेफ्रिन या एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन। तो यहां पर देखिए कोर्टिसोल नहीं, ये तो खुद ही एक हार्मोन है। मेलाटोनिन ये पीनियल ग्लैंड से निकलने वाला हार्मोन है। कैल्सिटोनिन ये भी नहीं है। सही आंसर कहां मिल गया हमें, फोर्थ ऑप्शन में। तो आंसर क्या चला जाएगा इसमें, फोर्थ ऑप्शन एपिनेफ्रिन। चलिए अब पेनक्रियास से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। Which of the following represent the action of insulin, निम्न में से कौन सा इंसुलिन की क्रिया की बात करता है? Increase blood glucose level by hydrolysis of glycogen. तो इंसुलिन कभी भी ब्लड ग्लूकोज को बढ़ाता नहीं है, वो तो घटाता है। इंसुलिन ग्लूकोज को सेल्स के अंदर डलवा देता है, सेल्स की परमिएबिलिटी ग्लूकोज के लिए बढ़ा देता है, जिसके कारण ब्लड ग्लूकोज लेवल डिक्रीज होता है। ये क्या बोल रहा है? इंक्रीज कर रहा है। ग्लाइकोजन के जल अपघटन के से रक्त ग्लूकोज को बढ़ाना, नहीं, गलत हो गया। इंक्रीज ब्लड ग्लूकोज, फिर से इंक्रीज की बात कर दी, गलत हो गया। इंक्रीज वाले ऑप्शन तो हमें पढ़ने ही नहीं है। इंक्रीज ब्लड ग्लूकोज नहीं, क्या काम कर रहा है? Decrease blood glucose levels by forming glycogen. ये ग्लाइकोजेनेसिस करवाता है लीवर में, जो ग्लूकोज है, जो, अ, एक्सेस ग्लूकोज है ब्लड में, उसको स्टिमुलेट करता है ताकि वो किसके फॉर्म में स्टोर हो जाए, वो स्टोर हो जाए ग्लाइकोजन के फॉर्म में। तो ग्लूकोज लेवल क्या होता है? डिक्रीज होता है। यानी ये क्या करवा रहा है? इंसुलिन हाइपोग्लाइसीमिया करवा रहा है। तो आपका सही आंसर कहां मिल गया? थर्ड ऑप्शन में। तो आंसर क्या हो गया यहां पर? थर्ड ऑप्शन। चलिए, सेलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट, सही कथन का चयन करो। Insulin act on pancreatic cells and adipocytes, ठीक है, सही बात है या गलत बात है? पेनक्रियाटिक सेल्स जो है उन पर इंसुलिन एक्ट नहीं करता, एडिपोसाइट्स पे तो करता है। पेनक्रियाटिक सेल्स की जगह अगर हिपेटोसाइट्स होता तो आपका सही बात हो जाता, तो ये स्टेटमेंट सही नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि पेनक्रिया के जो सेल्स हैं वो या तो उसका एंडोक्राइन पार्ट है या एक्सोक्राइन पार्ट है। एक्सोक्राइन पार्ट जो कि पेनक्रियाटिक जूस बनाता है, इस पर एक्ट करने वाले हार्मोन है आपके सीसीके, कोलिसिस्टोकाइनिन और सीक्रेटिन। और जो एंडोक्राइन पार्ट है ये तो खुद ही हार्मोन्स का प्रोडक्शन करते हैं। तो यहां पर पेनक्रियाटिक सेल्स आ गए, इसी वजह से आपका पहला स्टेटमेंट हो गया गलत। Insulin is associated with hyperglycaemia, नहीं, मैं तो क्या, मैंने आपको बताया था इंसुलिन ब्लड ग्लूकोज को कम करता है, तो हाइपरग्लाइसीमिया नहीं करवाएगा, क्या करवाएगा? हाइपोग्लाइसीमिया। ब्लड ग्लूकोज का घटना हाइपो, ब्लड ग्लूकोज का बढ़ना हाइपर, ये हाइपो करवा रहा है, पर इसमें हाइपर दे रखा है इसलिए गलत। ग्लूकोकोर्टिकॉइड्स स्टिमुलेट ग्लूकोनियोजेनेसिस, ये बात आपकी एकदम सही है। जो ग्लूकोकोर्टिकॉइड्स हैं जिनमें मुख्य तौर पर आपका कोर्टिसोल हो गया, ये ग्लूकोनियोजेनेसिस को प्रमोट करते हैं। ग्लूकोनियोजेनेसिस क्या है? नॉन कार्बोहाइड्रेट से कार्बोहाइड्रेट का बनना ग्लूकोनियोजेनेसिस है, कहलाता है। तो सही आंसर यहां पे हमारा हो गया थर्ड ऑप्शन। तो आंसर क्या हो गया यहां पर आपका? Third option. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, चलिए।
गोनेड्स से रिलेटेड है, यानी कि गोनेड्स में टेस्टिस मेल गोनेड और फीमेल गोनेड में ovary. Changes in GnRH pulse frequency in female is controlled by the circulating levels of. मादाओं में जीएनआरएच पल्स बारंबारता बदलाव का नियंत्रण किसके परिसंचरण स्तर द्वारा होता है? ये क्वेश्चन रिप्रोडक्शन जो है ह्यूमन, अ, रिप्रोडक्शन उससे भी रिलेटेड है और हार्मोन से भी रिलेटेड है। तो देखिए जीएनआरएच को फीडबैक देने का काम करने वाले हार्मोन्स है ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन जो है जब इनका लेवल बढ़ता है तो जीएनआरएच को एक तरह का नेगेटिव फीडबैक मिलता है और जो जीएनआरएच जो है वो कहीं ना कहीं, अ, उसके अंदर चेंजेस आते हैं। अब ईस्ट्रोजन के केस में चीजें अलग हैं। ईस्ट्रोजन का अगर लेवल मॉडरेट है तो वो अलग तरह से फीडबैक देता है, कम है तो वो अलग तरह से फीडबैक देता है, हाई ईस्ट्रोजन है तो वो अलग तरह से फीडबैक देता है। तो अभी हम उसके ऊपर नहीं जाएँगे कॉन्सेप्ट पे। अभी हमें जो समझना है वो ये है कि कौन से ऐसे हार्मोन है जो जीएनआरएच को फीडबैक दे रहे हैं। तो जीएनआरएच को फीडबैक दे रहे हैं ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन, और जो जीएनआरएच की वजह से जो एफएसएच निकलता है इसे फीडबैक देने का काम करने वाला हार्मोन है इनहिबिन। इनहिबिन एफएसएच को फीडबैक देता है और एफएसएच के लेवल को कम करवाता है, ठीक है, ध्यान रखना ये बात। तो जीएनआरएच पल्स फ्रिक्वेंसी में चेंजेस के लिए कौन, अ, रिस्पॉन्सिबल हो गए? ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। पहला ऑप्शन ईस्ट्रोजन दे रखा है, सही है, पर इनहिबिन नहीं है, क्योंकि इनहिबिन किससे रिलेटेड हो गया? एफएसएच से। केवल प्रोजेस्ट्रॉन भी नहीं होगा, प्रोजेस्ट्रॉन और इनहिबिन ये भी नहीं होगा, इनहिबिन वापस एफएसएच से रिलेटेड हो गया, तो सही आंसर कहां आ गया? Fourth option is the correct answer, ठीक है, ईस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन। आगे चलते हैं, select the incorrect statement. Incorrect statement आपको सिलेक्ट करना है एलएच, यानी कि luteinizing hormone triggers ovulation in the ovary, सही बात है, ये तो इनकरेक्ट सेलेक्ट करना है हमें, ये तो सही हो गया, ठीक है। LH and FSH decrease gradually during follicular phase. Follicular phase मतलब जो ओवुलेशन से पहले का फेज है, वहां पर एलएच और एफएसएच डिक्रीज नहीं होते बल्कि इंक्रीज होते हैं, इंक्रीज होते हैं, एलएच और एफएसएच सर्ज आती है जिसके कारण ओवुलेशन होता है। तो ये यहां पर इनकरेक्ट हो जाता है स्टेटमेंट। आगे फिर भी पढ़ लेते हैं। LH trigger secretion of androgens from Leydig cell, बिल्कुल सही बात है। एफएसएच स्टिमुलेट करता है सर्टोली सेल्स को जो कि स्पर्मियोजेनेसिस में मदद करते हैं, बिल्कुल सही बात है। तो यहां पर जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो आपका कौन सा हो गया? आंसर नंबर सेकंड, ठीक है। आगे चलिए, a temporary endocrine gland in human body is, तो जो टेम्पररी एंडोक्राइन ग्लैंड है ह्यूमन बॉडी में, खास तौर पे फीमेल में, वो है कॉर्पस ल्यूटियम, जो कि किसका फॉर्मेशन करता है? प्रोजेस्ट्रॉन का। अगर प्रेग्नेंट है तो उसमें प्लेसेंटा को भी हम मान सकते हैं, पर यहां पर अभी ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर आप लोग देखोगे तो यहां पर कॉर्पस ल्यूटियम की बात कर रहा है। टेम्पररी इसलिए क्योंकि 28वें दिन बाद इसका लाइसिस हो जाता है, ये ब्रेक हो जाता है, तो कुछ लिमिटेड नंबर ऑफ डेज के लिए ये रहता है, इसलिए आंसर यहां पे कौन सा हो गया? Corpus luteum.
सेकंड ऑप्शन। ठीक है, चलिए केमिकल नेचर से रिलेटेड है। Which of the following is an amino acid derivative hormone. Amino acid derivative hormone की मैं बात करूं तो देखिए आंसर चला जाएगा एपिनेफ्रिन, फोर्थ ऑप्शन। अब ईस्ट्राडियोल ईस्ट्रोजन का ही नाम है, तो ये गोनेड से रिलेटेड है, तो ये एक स्टेरॉइडल हार्मोन है। ठीक है, तो यहां पर अमीनो एसिड डेरिवेटिव हार्मोन्स में एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन आते हैं। ठीक है, तो इसीलिए आंसर हो गया आपका fourth option. Next, mechanism hormone action से रिलेटेड है। कोशिकीय क्रियाओं को स्टेरॉइड हार्मोन किस प्रकार प्रभावित करते हैं? How does steroid hormone influence the cellular activities. तो जो स्टेरॉइडल हार्मोन है ये सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करते हैं और क्रॉस करके सेल के अंदर चले जाते हैं, और इनके रिसेप्टर जनरली न्यूक्लियस पे लोकेटेड होते हैं, और ये कहीं ना कहीं जो जीन फंक्शन है उसे अफेक्ट करते हैं। इसमें सेकंड मैसेंजर का फॉर्मेशन नहीं होता। Activating cyclic AMP, cyclic AMP का कोई रोल नहीं है, इसलिए गलत हो गया, क्योंकि ये तो मेम्ब्रेन बाउंड वाले जो है हार्मोन्स है उनका रोल, रोल होता है। यूजिंग एक्वापोरिन चैनल्स नहीं, एक्वापोरिन चैनल्स जो है वो पानी की चैनल्स होती है जिसे एडीएच हार्मोन ओपन करवाता है, तो इससे भी कोई रिलेशन इसका नहीं है। परमिबिलिटी ऑफ सेल मेम्ब्रेन को बदलकर नहीं, इससे भी कोई रिलेटेड नहीं है। सही आंसर आपको फोर्थ में मिल रहा है, डीएनए से बाइंड करते हैं और एक जीन हार्मोन कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, जिसके कारण पहले बायोकेमिकल रेस्पॉन्सेज आते हैं, फिर फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्सेज हमें देखने को मिलते हैं। तो ऐसे कौन काम करते हैं? स्टेरॉइडल हार्मोन। तो सही आंसर हमें कहां मिला? फोर्थ में, इसलिए आंसर फोर्थ। ठीक है, चलिए आगे। अब मिसलिनियस क्वेश्चन है, जो मिक्स क्वेश्चंस है उनकी हम लोग बात कर रहे हैं। Select the answer which correctly matches endocrine gland with the hormone it secrete, its function या डेफिशिएंसी सिम्टम। अंतःस्रावी ग्रंथि के साथ उसके द्वारा स्रावित हार्मोन तथा कार्य अभाव लक्षणों का सही मिलान करने वाले विकल्प को, को चुनिए। तो आपको यहां पर सही पहचानना है। देखिए पहला है एंटीरियर पिट्यूटरी, इससे इसने ऑक्सीटोसिन निकलवा दिया तो गलत हो गया। ऑक्सीटोसिन कहां से निकलता है? पोस्टीरियर पिट्यूटरी से। पोस्टीरियर पिट्यूटरी से ग्रोथ हार्मोन निकाल दिया तो गलत हो गया। थायराइड ग्लैंड से थायरोक्सिन निकाल दिया, सही बात है। और आयोडीन की कमी अगर डाइट में हो जाए तो कौन सी बीमारी हो जाती है? गॉइटर। तो ये बिल्कुल सही लग रहा है, थर्ड ऑप्शन सही आंसर है। कॉर्पस ल्यूटियम से टेस्टोस्टेरोन निकाल दिया, गलत है, क्योंकि कॉर्पस ल्यूटियम से तो क्या निकलता है? प्रोजेस्टेरोन और ईस्ट्रोजन। तो सही आंसर आपका कहां पता मिलेगा? थर्ड ऑप्शन में। ठीक है, मिक्स क्वेश्चन थे ये। Identify the hormone with its correct matching of source and function. तो सोर्स एंड फंक्शन से सही मैचिंग का पता लगाना है आपको। ऑक्सीटोसिन की बात कर रहे हैं, पश्च पीयूष ग्रंथि से निकलता है, बिल्कुल सही है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी से। Growth and maintenance of mammary gland, नहीं, ग्रोथ एंड मेंटेनेंस का काम ऑक्सीटोसिन का नहीं है। ठीक है, ग्रोथ एंड मेंटेनेंस की जिम्मेदारी जो है वो कहीं ना कहीं अदर हार्मोन्स पे है। ऑक्सीटोसिन जो है वो मायो एपिथेलियम सेल में कॉन्ट्रैक्शन करवाता है, जिसके कारण मिल्क इजेक्ट होता है।
सेकंड, मेलाटोनिन पीनियल ग्लैंड से निकल रहा है, रेगुलेट कर रहा है नॉर्मल रिदम किसकी, स्लीप वेक साइकिल की। ये बात एकदम यहां पर सही है, सेकंड ऑप्शन में आपको आंसर मिल जाता है। फिर भी हम पढ़ते हैं, प्रोजेस्टेरोन कॉर्पस ल्यूटियम से रिलीज हो रहा है और फीमेल सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन्स का की ग्रोथ और एक्टिविटी से रिलेटेड नहीं है। फीमेल सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन्स की ग्रोथ और एक्टिविटी से रिलेटेड हार्मोन है ईस्ट्रोजन, इसलिए गलत हो गया। Atrial natriuretic factor ventricular wall से बता रहा है, निलय भित्ति से बता रहा है, नहीं कहां से निकलता है, नाम में ही पता चल रहा है, एट्रियम अलिंद भित्ति से निकलता है, तो ये भी गलत हो गया। तो सही आंसर हमें कहां मिला, सेकंड ऑप्शन में। आगे चलते हैं, Which one of the following hormone is not involved in sugar metabolism? Sugar metabolism में इन्वॉल्व नहीं होने वाला हार्मोन कौन सा है? तो आप लोग देखोगे इंसुलिन, ग्लूकागोन, कॉर्टिसोन, कॉर्टिसोन जो है वो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड के ग्रुप में आ गया। तो ये तीनों हार्मोन कहीं ना कहीं शुगर मेटाबॉलिज्म या कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म पे काम कर रहे हैं। पर जो एल्डोस्टेरोन है, एल्डोस्टेरोन हार्मोन जो है वो एक मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स है, तो इसका शुगर मेटाबॉलिज्म से कोई रिलेशन नहीं है। तो यही आपसे पूछा है कि कौन सा नहीं करता, तो इसलिए आंसर कौन सा चला जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। आगे चलते हैं, Which one of the following pair of hormones are not antagonistic having opposite effect? यानी कि कौन सा ग्रुप जो है वो एंटागोनिस्टिक अपोजिंग नहीं है। देखो पहला ग्रुप है इंसुलिन और ग्लूकागोन, बिल्कुल अपोजिंग है। इंसुलिन ब्लड ग्लूकोज को घटाता है तो ग्लूकागोन बढ़ाता है। एल्डोस्टेरोन एएनएफ, एल्डोस्टेरोन बीपी को बढ़ाएगा तो एएनएफ घटाएगा, अपोजिट काम कर रहे हैं। रिलैक्सिन और इनहिबिन, इनका आपस में कोई रिलेशन नहीं है। रिलैक्सिन जो है वो प्रेगनेंसी के अंदर लास्ट में निकलता है, कॉर्पस ल्यूटियम भी बनाता है और प्लेसेंटा भी बनाती है, जो प्यूबिक सिम्फाइसिस को रिलैक्स करने का काम करता है। इनहिबिन जो है बेसिकली एक्सेस स्पर्मेटोजेनेसिस होने लग जाए या फीमेल में जब जो है बेसिकली ओवुलेशन से पहले जो मेम्ब्रेना ग्रेनुलोसा सेल्स है वो इनहिबिन बनाती है, जो इनहिबिट करता है, एफएसएच को नेगेटिव फीडबैक देता है। तो इनका आपस में कोई रिलेशन नहीं है, कोई अपोजिट इफेक्ट नहीं है। पैराथॉर्मोन और कैल्सिटोनिन का बिल्कुल है, पैराथॉर्मोन ब्लड कैल्शियम लेवल को बढ़ाता है तो कैल्सिटोनिन घटाता है। तो सही में कौन सा नहीं पूछा है, तो रिलैक्सिन और इनहिबिन का कोई रिलेशन नहीं है, इसलिए इसमें आंसर हो गया थर्ड ऑप्शन। आगे चलते हैं, Match the following hormone with respective disease. एक तरफ बीमारियां दे रखी है और एक तरफ हार्मोन्स दे रखे हैं, आपको मैचिंग करानी है। तो देखिए इंसुलिन, इंसुलिन की अगर हम लोग बात करें तो इंसुलिन जो है उसका अगर हाइपोसिक्रेशन होगा तो बीमारी हो जाएगी डायबिटीज मेलाइटस। तो ए में हम लोग मैच कर सकते हैं फिफ्थ। थायरोक्सिन की बात करें तो थायरोक्सिन से रिलेटेड जो बीमारी है वो आपकी हो जाएगी कौन सी, गोइटर। थायरोक्सिन की जो कमी अगर हो गई तो बीमारी कौन सी होगी, आयोडीन की कमी होने के कारण थायरोक्सिन की कमी हो जाएगी, तो बीमारी कौन सी हो जाएगी, गोइटर। ठीक है, तो फोर्थ। फिफ्थ के बाद कौन सा आ गया? फोर्थ। कॉर्टिकॉइड्स जो है इनसे रिलेटेड बीमारी कौन सी है? एडिसन डिजीज, तो यहां पर आ गया फर्स्ट। और ग्रोथ हार्मोन का अगर एक्सेसिव सिक्रेशन हो जाएगा तो बीमारी कौन सी हो जाएगी? एक्रोमेगैली, तो यहां पर आ गया आपका थर्ड, यानी फाइव फोर वन थ्री, तो फाइव फोर वन थ्री, तो फर्स्ट ऑप्शन में ही हमें हमारा आंसर मिल जाता है। ठीक है, तो आंसर कौन सा हो गया? First option. फिर मैच करना है कॉलम्स को और सेलेक्ट करना है किसको? करेक्ट ऑप्शन को। Column one, column two. Pituitary gland, अब यहां पर भी बीमारियां ही दे रखी है एक तरह से, तो पिट्यूटरी ग्लैंड जो है इससे रिलेटेड अगर मैं बीमारी की बात करूं तो बीमारी यहां पर आ जाएगी आपकी। देखिए इसमें ऑप्शंस तो आपके पांच थे, है ना, पर यहाँ पे मैचिंग किसकी करनी थी आपको? चार की करनी थी, A B C D, one two three four. Diabetes insipidus यहां दे रखा है पर इसकी किसी के साथ में मैचिंग नहीं हो रही। ठीक है, नेक्स्ट पिट्यूटरी ग्लैंड। तो अब यहां पर बात करें पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलेटेड, तो अगर आप इन बीमारियों को देखोगे तो आपको मिलेगी थर्ड ऑप्शन की बीमारी डायबिटीज इंसिपिडस, जो कि एडीएच हार्मोन की कमी से होती है। तो जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी है वो एडीएच हार्मोन वहां से रिलीज होता है, उसकी कमी से होने वाली बीमारी कौन सी है? इंसिपिडस। तो इंसिपिडस का रिलेशन किसके साथ में हो गया? पिट्यूटरी ग्लैंड के साथ में। तो ए के सामने हम लिख सकते हैं third. Thyroid gland, thyroid gland का अगर एक्सेसिव सिक्रेशन होगा तो बीमारी होगी ग्रेव्स डिजीज। तो थायराइड ग्लैंड का रिलेशन यहां कौन सी बीमारी से हो गया? ग्रेव डिजीज से, तो हो गया फर्स्ट। एड्रिनल ग्लैंड की अगर हम लोग बात करें तो एड्रिनल ग्लैंड से कॉर्टिकॉइड्स रिलीज हो रहे हैं, उनसे रिलेटेड बीमारी कौन सी हो गई? एडिसन डिजीज। तो सी का रिलेशन हो गया किससे? फोर्थ से। और पेनक्रियाज से इंसुलिन वगैरह रिलीज हो रहे हैं तो इसका रिलेशन हो गया डायबिटीज मेलाइटस से, तो डी में आ गया आपका सेकंड। तो सही आंसर हो गया थ्री वन फोर टू। तो देखिए थ्री वन फोर टू, तो सही आंसर हो गया फर्स्ट ऑप्शन। ठीक है, आगे चले। Select the correct statements. Correct statements का आपको यहां पर सिलेक्शन करना है। एंजियोटेंसिन सेकंड एक्टिवेट करता है कॉर्टेक्स एड्रिनल ग्लैंड के, जो एल्डोस्टेरोन को रिलीज करवाता है। बिल्कुल सही बात है। रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम में आपने पढ़ा होगा, एंजियोटेंसिन सेकंड जो है वो एड्रिनल कॉर्टेक्स से जाकर के स्टिमुलेट करता है मिनरलोकॉर्टिकॉइड के रिलीज को, जो कि प्रमुख मिनरलोकॉर्टिकॉइड कौन है? एल्डोस्टेरोन। तो पहला स्टेटमेंट तो करेक्ट हो गया। एल्डोस्टेरोन के कारण ब्लड प्रेशर बढ़ता है, बिल्कुल सही बात है। एल्डोस्टेरोन के कारण डीसीटी में सोडियम का रीएब्जॉर्प्शन इंक्रीज होगा और अल्टीमेटली बीपी इंक्रीज होगा, तो ये बात भी आपकी सही है। Renin act as in check of renin angiotensin mechanism, जो बेसिकली यहाँ पर अगर आप लोग सी देखेंगे तो जो सी है और इधर जो सी है ये थोड़ा सा यहाँ पर गलत हो रहा है। ए का एंजियोटेंसिन सेकंड वाली बात सही है, बी में aldosterone leads to increase in blood pressure, ये भी सही है। एडीएच वाहिकाओं को विस्फुरित करता है, एडीएच कॉजेज वैसो, ठीक है, और वैसोप्रेसिन एडिनोहाइपोफाइसिस से इंक्रीज होता है, ई भी सही है। तो यहाँ पर ए बी ये डी पर आना चाहिए था और ये ई पर आना चाहिए। तो थोड़ी सी इसकी जो हिंदी है वो डिस्टर्ब है स्टूडेंट्स, तो मैं अभी एग्जैक्टली बात करता हूँ। ए के यहाँ पर बात हो गई, सही हो गया। एंजियोटेंसिन सेकंड एड्रिनल ग्रंथि के वल्कुट को सक्रिय कर एल्डोस्टेरोन को मुक्त करता है, सही बात हो गई। एल्डोस्टेरोन से रक्तदाब बढ़ जाता है, ये बात भी क्या हो गई, सही हो गई। एल्डोस्टेरोन से रक्तदाब बढ़ जाता है, ये बात भी सही हो गई। ANF act as a check on renin angiotensin mechanism, यहाँ सी कुछ और लिखा हुआ है, तो आप इसको इसकी हिंदी के हिसाब से मान लीजिए कि एएनएफ जो है वो रेनिन एंजियोटेंसिन मैकेनिज्म को चेक करता है, एक तरह से कहीं ना कहीं उसको बंद कर देता है, तो ये बात भी सही हो गई। फिर डी पर ये डी होना चाहिए था कि डी पर एडीएच वाहिकाओं का विस्फोरित करता है, एडीएच कॉजेज वैसोडाइलेशन, ये बात गलत हो गई। एडीएच वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन का काम करता है, इसका दूसरा नाम भी वैसोप्रेसिन है, तो ये बात यहाँ पर इनकरेक्ट हो गई, फॉल्स हो गया। फिर अगर हम बात करें, ये ऑप्शन यहाँ पर दो बार रिपीट हो गया, इसलिए ये यहाँ पर इसको हम लोग गलत मान लेंगे, ठीक है। ये हो गया आपका डी। और ये यहाँ पर अगर हम लोग बात करें ई, तो वैसोप्रेसिन एडिनोहाइपोफाइसिस से मोचित होता है, वैसोप्रेसिन रिलीज फ्रॉम एडिनोहाइपोफाइसिस, ये बात भी गलत हो गई। वैसोप्रेसिन जो है वो कहां से रिलीज होता है, वो रिलीज होता है न्यूरोहाइपोफाइसिस से। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो ए, बी और सी ये तीनों सही हैं और डी और ई गलत है। तो आप देखिए पहला तो नहीं बैठेगा, दूसरा भी करेक्ट पूछा है आपसे, A B C, A B C सही है, डी और ई गलत है। तो सेकंड ऑप्शन में आपको आपका आंसर मिल जाता है। तो आंसर क्या हो गया, second option is the correct answer. अब ये क्वेश्चंस जो थे वो हमारे किससे रिलेटेड थे, एंडोक्राइन से रिलेटेड। अब हम आगे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे नर्वस सिस्टम से रिलेटेड। चलिए पहले जो न्यूरॉन से रिलेटेड क्वेश्चन है, न्यूरॉन के स्ट्रक्चर से रिलेटेड, उनकी बात कर रहे हैं। निसिल बॉडीज किसकी बनी हुई होती है, निसिल बॉडीज में क्या पाया जाता है? तो निसिल बॉडीज जो है उनमें राइबोसोम्स और आपकी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है, और कौन सी वाली होती है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है, जो आपको साइटॉन में देखने को मिलेंगे, एक्सॉन में नहीं देखने को मिलेंगे, और डेंड्राइट का जो पार्ट साइटॉन से रिलेटेड है उसमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो किससे बने हुए हैं, फ्री राइबोसोम्स एंड आरईआर। तो आंसर आपका यहां पर हो जाएगा सेकंड ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट, मैचिंग करनी है आपको यहाँ पर, एक तरफ न्यूरॉन्स की बात कर रहा है और एक तरफ उनके एग्जाम्पल की बात कर रहा है कि कहाँ पाए जाते हैं। मल्टीपोलर न्यूरॉन, तो मल्टीपोलर न्यूरॉन हमारे बॉडी के मैक्सिमम नंबर के जो न्यूरॉन्स हैं वो मल्टीपोलर ही हैं। तो अगर आपको मल्टीपोलर न्यूरॉन्स को देखना है तो ये मिलेंगे आपको सेरेब्रल कॉर्टेक्स में। तो बहुध्रुवीय न्यूरॉन कहाँ मिलेंगे? सेरेब्रल कॉर्टेक्स में। तो ए के सामने आ जाएगा आपका सेकंड। बाइपोलर न्यूरॉन की बात करें तो रेटिना का सेक्शन देखते हैं तो वहां हमें देखने को मिलते हैं, इसलिए बी के सामने आ जाएगा थर्ड। माइलिनेटेड नर्व फाइबर्स की हम बात करें, ऐसे नर्व फाइबर जिन पे माइलिन शीट का, की कवर होती है, माइलिनेटेड जो नर्व फाइबर्स हैं उनकी अगर हम लोग बात करें तो ये आपको कहां देखने को मिलेंगे? तो यहां पर देखा जाए जो माइलिनेटेड नर्व फाइबर्स हैं वो किसमें पाए जाते हैं? वो स्पाइनल नर्व में पाए जाएंगे, यानी कि सी के सामने हम लोग क्या लिख सकते हैं? फोर लिख सकते हैं। और अनमाइलिनेटेड जो है वो सोमेटिक न्यूरल सिस्टम के अंदर, यानी कि फर्स्ट। तो सही आंसर का सीक्वेंस क्या हो गया हमारा? टू थ्री फोर वन। तो देखिए टू थ्री ये तो गलत हो गया, टू थ्री फोर वन, तो सही आंसर हमें मिल गया सेकंड ऑप्शन के अंदर। चलिए आगे चलते हैं। ट्रांसमिशन ऑफ इंपल्सेस से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो इसमें देखिए एक फिगर आपको दे रखा है, आप लोग समझ ही गए होंगे कि ये फिगर जो है वो सिनेप्टिक ट्रांसमिशन का दे रखा है। आपको क्या करना है, एक्सॉन टर्मिनल और स्नैप्स का दे रखा है, करेक्ट आइडेंटिफिकेशन करना है। मैंने वो तरीका आपको बताया था कि पहले इसको मत भरो, सीधे ऑप्शन से चेक करो। तो ए एक्सॉन टर्मिनल सही बात है, ए क्या हो गया आपका एक्सॉन टर्मिनल हो गया, ठीक है, ये एक्सॉन टर्मिनल है, एक्सॉन टर्मिनल है बेसिकली ये एक्सॉन का एंडिंग वाला पार्ट है। पर अगर आप लोग ए को देखोगे तो ए जो है वो यहां पर लग रहा है, ये तो एक्सॉन है, ये एक्सॉन टर्मिनल अगर हम लोग कंसिडर करें तो ये वाला जो पार्ट है वो क्या हो सकता है, एक्सॉन टर्मिनल हो सकता है, पर ये इसने ए को एक्सॉन पे लगा रखा है, ठीक है। बी को बोल रहा है ये सेरोटोनिन कॉम्प्लेक्स, सेरोटोनिन एक तरह का न्यूरोट्रांसमीटर है, ठीक है, तो ये आंसर यहां पर सही तरीके से मैच नहीं हो रहा। ए जो है वो फिर से एक्शन पोटेंशियल की बात कर रहा है। अगर आप लोग इसको ढंग से देखोगे तो ए जो है वो एक्शन पोटेंशियल के तौर पर बिल्कुल सही बात है। अगर ये यहाँ पर एक्सॉन के लिए भी दे रखा है और ये जो फिगर है ये पूरी तरह से साफ नहीं है, तो अगर आप इसको ढंग से देखोगे तो ये जो एरो के लिए ए दे रखा है इसने, तो ए एरो के लिए दे रखा है, तो अगर हम माने तो फिर वो एक्शन पोटेंशियल के लिए सही हो गया, और अगर हम इसको माने तो फिर ये एक्सॉन का पार्ट भी हो गया, एक्सॉन भी हम इसको कह सकते हैं। तो यहां पर अगर हम लोग माने ए एक्शन पोटेंशियल की दे रखा है तो कहीं ना कहीं ये बात सही है, पर आप देखोगे तो सी जो है वो रिसेप्टर है ना कि न्यूरोट्रांसमीटर, इसलिए ये क्या हो गया, गलत हो गया। इसलिए आप इसको देखो ये वाला भी गलत था क्योंकि ए को एक्सॉन टर्मिनल मान लिया, तो या तो एक्सॉन माने या फिर उसको एक्शन पोटेंशियल माने, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन भी गलत हो गया, सेकंड भी गलत हो गया। बी को इसने न्यूरोट्रांसमीटर बोल दिया, बिल्कुल सही बात है न्यूरोट्रांसमीटर। सी को रिसेप्टर कैप्सूल बोल दिया, ग्राही कैप्सूल, ग्राही कैप्सूल कुछ नहीं होते, रिसेप्टर ही होते हैं।
फोर्थ देखो, सी को रिसेप्टर बोला है, बिल्कुल सही बात है, और डी को स्नेप्टिक वेसिकल कह दिया, स्नेप्टिक पुट्टिकाएं जिनमें न्यूरोट्रांसमीटर भरे रहते हैं। तो कहीं ना कहीं चारों ऑप्शन पढ़ने के बाद जो मोर करेक्ट आपको इस फिगर में शो हो रहा है वो है आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ। इसीलिए यहां पर आंसर नंबर क्या लगा सकते हैं हम लोग, हमारा फोर्थ हो जाता है। ठीक है, ऐसा ही एक और मिलता जुलता क्वेश्चन वापस NEET में उसी साल आया था 2013 मेन NEET में, और ये कर्नाटका में जब NEET हुई थी तो इसमें ये वाला आया था, सेम ही है ये। A diagram showing axon terminal and synapse, identify the correctly at least two बताने हैं आपको। तो ए को देखो, ये बोल रहा है रिसेप्टर, सही बात है। सी हो गया स्नेप्टिक वेसिकल, पहले में ही आपको आपका आंसर करेक्ट यहां पर मिल जाता है। तो 32 में आपका आंसर हो गया 1, क्योंकि बिल्कुल सही बैच है। बी को स्नेप्टिक कनेक्शन कह दिया, स्नेप्टिक कनेक्शन नहीं है तो स्नेप्टिक क्लेफ्ट है, तो बी गल, सेकंड गलत हो गया। ए को न्यूरोट्रांसमीटर बोल दिया, नहीं वो तो रिसेप्टर है। सी को न्यूरोट्रांसमीटर बोल दिया, नहीं वो तो स्नेप्टिक पुट्टिका है या स्नेप्टिक वेसिकल है। सही आंसर क्या हो गया, फर्स्ट ऑप्शन। चलो, receptor site for neurotransmitter are present, यानी रिसेप्टर कहां प्रेजेंट होते हैं। तो स्नैप्स के अंदर एक तो होती है प्री स्नेप्टिक मेम्ब्रेन, उनके बीच में आ जाती है स्नेप्टिक क्लेफ्ट, और फिर आती है आपकी पोस्ट स्नेप्टिक मेम्ब्रेन। तो यहां पर आपको रिसेप्टर देखने को मिलेंगे। तो रिसेप्टर्स कहां पर पाए जाते हैं, पोस्ट स्नेप्टिक मेम्ब्रेन पर पाए जाते हैं, ठीक है, पश्च स्नेप्टिक झिल्ली पर पाए जाते हैं। तो पहला बोल रहा है प्री स्नेप्टिक मेम्ब्रेन नहीं, टिप ऑफ एक्सॉन नहीं, पोस्ट स्नेप्टिक मेम्ब्रेन। ये देखिए यहां पर आपको सही आंसर मिल जाता है। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर क्या हो गया, थर्ड ऑप्शन। आगे आ जाओ, select the incorrect statement regarding synapse. Synapse के बारे में गलत कथन का चयन करना है। इलेक्ट्रिक करंट डायरेक्टली फ्लो करता है एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में इलेक्ट्रिकल स्नैप्स के अंदर, तो ये बात एकदम सही है, सीधे तौर पर प्रभावित करता है, तो ट्रू हो गया। केमिकल स्नैप्स यूज न्यूरोट्रांसमीटर, सही बात है, जो केमिकल स्नैप्स है उनमें किसका इस्तेमाल होता है, न्यूरोट्रांसमीटर्स का, तो सेकंड भी सही हो गया। Impulse transmission across a chemical synapse, यानी कि रासायनिक स्नैप्स में आवेग का संचरण is always faster than electrical synapse. नहीं, तेज किसमें होगा, इलेक्ट्रिकल में होगा। केमिकल में इलेक्ट्रिकल के कंपैरेटिवली क्या होगा, स्लो होगा। तो जो थर्ड ऑप्शन है ये आपका यहां पर हो जाता है false. The membrane of presynaptic and postsynaptic neuron are close proximity in electrical synapse, यानी कि जो इलेक्ट्रिकल स्नैप्स है उसमें प्रीसिनेप्टिक मेम्ब्रेन और पोस्टसिनेप्टिक मेम्ब्रेन ये दोनों आपस में करीब करीब होती है या नजदीक होती है, तो ये बात भी सही हो गई। तो यहां पर आंसर हो गया। आपसे पूछा क्या था, इनकरेक्ट पूछा है, तो पहला सही है, दूसरा सही है, चौथा सही है, गलत कौन सा है, थर्ड ऑप्शन। तो आंसर हो गया आपका थर्ड ऑप्शन। आगे चलें नेक्स्ट। अब क्वेश्चंस जो है सीएनएस से रिलेटेड है। एक सैजिटल सेक्शन यहां पर दे रखा है ह्यूमन ब्रेन का, आइडेंटिफाई करना है लेबलिंग से आपको। तो देखिए यहां पर ए जो है वो सेरेब्रल हेमिस्फीयर की बात कर रहा है, सही बात है, पर बी सेरेबेलम नहीं है, इसलिए ये हो जाता है आपका गलत। सी को इसने मिड ब्रेन बता रखा है, बल्कि अगर हम सी को देखें डायग्राम में एनसीईआरटी के तो ये पोन्स है, तो ये वाला भी हो जाता है गलत। ए को फिर से सेरेब्रम हम कह सकते हैं और सी जो है पोन्स आ गया, तो ये बिल्कुल सही मैचिंग यहां पर दिखाई दे रही है, इसलिए आंसर हो गया आपका थर्ड ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, इसमें कंसेप्चुअल कुछ भी नहीं है, डायग्राम है, आइडेंटिफिकेशन करना है, एनसीईआरटी का डायग्राम है। Next, which of the following region of the brain is incorrectly paired with its function, यानी कि जो ब्रेन का कौन सा ऐसा पार्ट है जो गलत दे रखा है उसके काम के अकॉर्डिंग। सेरेब्रम यानी कि जो प्रमस्तिष्क है वो परिकलन और चिंतन, कैलकुलेशन और कंटेम्पशन जो है वो आप किसकी मदद से करते हैं, सेरेब्रम की मदद से करते हैं, तो ये तो मैचिंग एकदम सही हो गई। Medulla oblongata homeostatic control, medulla oblongata समास्थापन नियंत्रण, मेडुला ऑब्लोंगेटा में बहुत सारे इनवॉलेंट्री सेंटर्स होते हैं जो आपकी बॉडी की एक कॉमन, एक, एक बेसिकली एक बॉडी का जो आंतरिक इन्वायरमेंट है उसे कांस्टेंट बनाए रखने में मदद करते हैं। तो होम्योस्टेटिक कंट्रोल के अंदर हाइपोथैलेमस को भी हम कहीं ना कहीं मान सकते हैं, तो ये बात भी कहीं ना कहीं सही है। सेरेबेलम लैंग्वेज कंप्रहेंशन, भाषा हम सेरेबेलम की मदद से नहीं समझते, ये किसकी मदद से समझते हैं, सेरेबेलम की मदद से समझते हैं। सेरेबेलम का काम तो बैलेंस बनाना है, तो ये मैचिंग कहीं ना कहीं गलत हो गई और आपसे भी इनकरेक्ट पेयर्ड पूछा था, तो सही आंसर इनकरेक्ट में आपको कहां मिल गया, थर्ड ऑप्शन में। कॉर्पस कैलोसम कम्युनिकेशन बनाता है, तो ये भी सही है। फिर से वही है, फंक्शन से रिलेटेड पूछा है, hypothalamus production of releasing hormone, regulation of temperature, hunger, thirst, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, इनकरेक्ट पूछा है आपसे तो ये तो सही है, तो ये आंसर हमारा नहीं जाएगा। कॉर्पस कैलोसम बैंड है फाइबर का जो लेफ्ट और राइट सेरेब्रल हेमिस्फीयर को कनेक्ट करते हैं, बाएं व दाएं प्रमस्तिष्क गोलार्धों को जोड़ने वाले तंतुओं की पट्टी है, बिल्कुल सही बात है। लिम्बिक तंत्र, limbic system consist of fibre tract that interconnect different region of brain, control movement, नहीं, लिम्बिक सिस्टम कहीं ना कहीं इमोशनल कंट्रोल से रिलेटेड है। ठीक है, जो रेज हो गया, गुस्सा हो गया, मोटिवेशन हो गया, उन सारी चीजों से रिलेटेड है लिम्बिक सिस्टम। तो ये आपका जो ऑप्शन है ये इसके फंक्शन के साथ सही मैच नहीं हो रहा, गलत हो गया, तो इसलिए हमारा आंसर भी क्या है यहां पर हो जाएगा थर्ड। आप देखोगे मेडुला ऑब्लोंगेटा रेस्पिरेशन और कार्डियोवैस्कुलर रिफ्लेक्सेस को कंट्रोल करता है, बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन भी है, तो ये मैचिंग भी सही है, तो गलत क्या है, थर्ड ऑप्शन। आगे चलते हैं। Which part of the brain is responsible for thermoregulation, यानी कि टेम्परेचर जो है, यानी कि जो तापमान नियंत्रण है उसके लिए कौन सा भाग उत्तरदायी है, तो अगर हमें वो पहचानना हो तो इसमें से आंसर क्या जाएगा, हाइपोथैलेमस जो है वो कहीं ना कहीं टेम्परेचर का जो सेंटर है हाइपोथैलेमस में पाया जाता है, इसलिए हमारा आंसर क्या हो गया, फोर्थ ऑप्शन। तो इसमें हमारा आंसर क्या चला गया, fourth option is the correct answer. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
रिफ्लेक्स एक्शन और रिफ्लेक्स आर्क वाला या से रिलेटेड है, कहीं ना कहीं स्पाइनल कॉर्ड से रिलेटेड क्वेश्चंस इसमें हम लोग बात करेंगे। Destruction of anterior horn cell of the spinal cord will result in the loss of. अब इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा। देखिए स्पाइनल कॉर्ड इस तरह से है, हमने उसका सेक्शन ऐसे काटा और बोर्ड पे इसको ऐसे रख दिया, यानी कि जो पीछे की तरफ का हिस्सा था वो ऊपर चला जाएगा इस तरह से। अगर आप देखेंगे तो अगर आप देखिए ये इस तरह का ट्रांसवर्स सेक्शन है, तो ये जो पीछे का हिस्सा है ये तो इसका कौन सा पार्ट हो गया, डोर्सल, और ये आगे वाला कौन सा हो गया, वेंट्रल। यहां से जो हॉर्न निकल रहा है इसको हम कहेंगे कौन सा हॉर्न, डोर्सल हॉर्न, या फिर हम लोग इसको क्या कह सकते हैं, पीछे की तरफ है तो क्या कह सकते हैं, पोस्टीरियर हॉर्न। ये वाला जो हॉर्न है ये कौन सा हो गया आपका, वेंट्रल हॉर्न, और क्योंकि ये आगे की तरफ है तो हम लोग क्या कह सकते हैं, एंटीरियर हॉर्न। आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि जो डोर्सल हॉर्न है, डोर्सल रूट जो है, यहां से सेंसरी न्यूरॉन्स अंदर एंटर करते हैं और वेंट्रल से मोटर न्यूरॉन। तो अगर सपोज कीजिए एंटीरियर हॉर्न सेल की बात कर रहा है, उसको हम डिस्ट्रक्ट कर दें या वेंट्रल को डिस्ट्रक्ट कर दें, तो फाइनली कौन सी इंपल्सेस प्रभावित होंगी, मोटर न्यूरॉन के थ्रू जाने वाली, मतलब वॉलेंट्री। तो यहां पर आप देखिए वॉलेंट्री मोटर इंपल्सेस आपको फोर्थ ऑप्शन में मिल जाता है, इसलिए आंसर क्या चला गया यहां पर, fourth option is the correct answer. Miscellaneous question है, how do parasympathetic neural signal affect the working of heart. तो देखिए पैरासिम्पैथेटिक जो है वो इमरजेंसी कंडीशंस के बाद या तो नॉर्मलाइज करता है या कम करवाता है, और सिंपैथेटिक बढ़ाता है। ये दोनों किसके डिवीजन है, एएनएस के, यानी ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के। तो देखिए पहला ऑप्शन आपको सही बोल रहा है कि ये रिड्यूस कर रहा है हार्ट रेट को भी और किसको, कार्डिक आउटपुट को भी। तो ये पैरासिम्पैथेटिक न्यूरल सिग्नल इस तरह से हार्ट को अफेक्ट करते हैं, हार्ट रेट को भी कम करेंगे और कार्डिक आउटपुट को भी कम करेंगे। सेकंड ऑप्शन हार्ट रेट को इंक्रीज कर रहा है बिना कार्डिक आउटपुट के, तो ये तो वैसे देखा जाए तो पूरी तरह से गलत हो ही जाता है, क्योंकि हार्ट रेट बढ़ेगी तो कार्डिक आउटपुट भी अपने आप इंक्रीज होगा, और इंक्रीज करवाने की जिम्मेदारी सिंपैथेटिक की है ना कि पैरासिम्पैथेटिक की, तो ये गलत हो गया। दोनों को इंक्रीज, इंक्रीज तो करवाता ही नहीं है, ये भी गलत हो गया, और ये फोर्थ वाला भी गलत हो गया। तो कहीं ना कहीं सही बात जो है वो आपको फर्स्ट ऑप्शन में मिल जाएगी, इसलिए हमारा आंसर क्या आ गया, फर्स्ट ऑप्शन। आगे आ जाओ, stimulation of muscle fibre by a motor neuron. तो मोटर न्यूरॉन जो है वो स्टिमुलेट कहां करता है, जो कि एक जंक्शन है, किस किस के बीच में, एक मोटर न्यूरॉन और एक मसल फाइबर के सेल के बीच में, वो जंक्शन कहलाता है न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। तो कहां स्टिमुलेट करेगा, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे, जो हमें कहां मिल गया, फर्स्ट ऑप्शन में। तो इसमें आंसर क्या गया हमारा, first option is the correct answer.
तो ये सारे क्वेश्चंस जो थे हमारे नर्वस सिस्टम के थे। उम्मीद है आपको कुछ चीज सीखने को मिली होगी। CLC के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा ऐसे वीडियोस को शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स वगैरह तक भी, ताकि ये जो हमारी पहल है ये आगे लोगों तक पहुंचे। ठीक है, धन्यवाद।